नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube चैनल PFP में। आज हम IndiaMart Intermesh के बारे में बात करने वाले हैं। कंपनी फंडामेंटली कैसी है, टेक्निकली कैसी है, निवेश करना चाहिए नहीं करना चाहिए, करना है तो कौन से लेवल पर करना चाहिए, इन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले कंपनी की बेसिक जानकारी प्राप्त कर लेते हैं कि कंपनी करती क्या है। इंडिया मार्ट इंडिया की largest online B to B market place है, यानी कि business to business market place है, जो कि बायर्स को सप्लायर के साथ कनेक्ट करती है। 60% का मार्केट शेयर है। Small medium enterprises, large enterprises और इंडिविजुअल्स को एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करती है। 1999 में शुरुआत हुई थी। इनका मिशन है to make doing business easy. 138 million से ज़्यादा के बायर्स है, 6.7 मिलियन से ज़्यादा के सप्लायर्स है और 76 मिलियन से ज़्यादा प्रोडक्ट्स और सर्विसेज इनके प्लेटफॉर्म पर दिखाई पड़ते हैं। तो ओवरऑल इनका काम है बायर्स और सप्लायर्स को ऑनलाइन मार्केट प्लेस में कनेक्ट करना, और वो भी बिजनेस टू बिजनेस के लिए, बिजनेस टू कंज्यूमर वाला मॉडल यहाँ पर दिखाई नहीं पड़ता है। प्रोडक्ट वाइज रेवेन्यू ब्रेकअप के बारे में बात करें तो वेब सर्विसेज से इनकी जो इनकम है 98.5% का कंट्रीब्यूशन है और बाकी का 1.5% एडवर्टाइजमेंट और मार्केटिंग सर्विसेज से है। लोकेशन वाइज ब्रेकअप के बारे में बात करें, इंडिया से 98.6% का कंट्रीब्यूशन है और अदर से 1.4% का। अभी एक ऑनलाइन कंपनी है तो इनका कितना नेटवर्क है, कितनी रीच है, ये उनका बहुत ही प्लस पॉइंट और माइनस पॉइंट बन जाता है। तो ये डेटा भी एक बार एनालाइज कर लेते हैं। तो इनके ऑनलाइन मार्केट प्लेस को जो यूजर्स विजिट करते हैं ये कंटिन्यूसली बढ़ते जा रहे हैं। As of latest data September 2021 284 millions यहाँ पर यूजर्स आपको नजर आते हैं, बहुत अच्छी बात है। एवरेज रेवेन्यू पर यूजर के बारे में बात करें 48,400 रुपीज़ का है पर यूजर। ये आपको बढ़ता हुआ नजर आता है, लेकिन बहुत बड़ी ग्रोथ यहाँ पर फिलहाल के लिए नजर नहीं आई है। पेइंग सब्सक्राइबर्स के बारे में बात करें तो 150,000 आपको पेइंग सब्सक्राइबर्स नजर आते हैं। यहाँ पर भी ओवरऑल आपको कोई डाउन ट्रेंड नहीं है, अप ट्रेंड ही नजर आता है। रजिस्टर्ड बायर्स के बारे में बात करें कंटिन्यूअसली ऊपर जा रहे हैं, 138 मिलियंस इनके रजिस्टर्ड बायर्स हैं, तो अच्छी बात है। इनकी रीच काफ़ी अच्छी नजर आती है, इनका जो पोटेंशियल कस्टमर बेस है वो बहुत ही अच्छा है। फंडामेंटल रेशियोज के बारे में बात करें तो रिटर्न ऑन इक्विटी 17% है, जो कि 5 ईयर एवरेज के साथ है, लेकिन 3 ईयर एवरेज से नीचे चल रही है। Return on capital employed latest 19.6% है, जो कि अपने 3 ईयर एवरेज से नीचे है, लेकिन 5 ईयर एवरेज से बहुत ही ज़्यादा नीचे दिखाई पड़ती है, तो ये एक अच्छी बात नहीं है। नेट प्रॉफिट मार्जिन 41% से ज़्यादा है, जो कि 3 ईयर और 5 ईयर एवरेज से कहीं ज़्यादा ऊपर है, बहुत पॉजिटिव बात है। डेट टू इक्विटी के बारे में बात करें तो लेटेस्ट जीरो है, कंपनी पर कोई कर्जा नहीं है। तो फंडामेंटल रेशियोज के हिसाब से कुछ प्लस और माइनस पॉइंट है, लेकिन ओवरऑल आपको अच्छे नजर आते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें, टोटल प्रमोटर होल्डिंग 49.52% है, जिसमें से कुछ प्लेज नहीं है। म्यूचुअल फंड 3.5%, अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन 1%, F I Is almost twenty eight percent और रिटेल कैटेगरी में ऑलमोस्ट 18 परसेंट का स्टेक नजर आता है, तो कंपनी स्ट्रॉन्ग हैंड्स में नजर आती है। ट्रेंड्स के बारे में बात करें, प्रमोटर ने स्लाइटली अपनी होल्डिंग कम की है, म्यूचुअल फंड और रिटेल कैटेगरी में भी कम हुआ है, लेकिन एफ I Is ने अपने होल्डिंग को कंटिन्यूसली बढ़ाया है। अभी तक हमारे पास सिर्फ सितंबर का डेटा है, तो उस हिसाब से तो एफ I S की जो होल्डिंग है अपने ऑल टाइम हाई पर दिखाई पड़ती है। अभी दिसंबर में डेटा आएगा तब पता चलेगा कि यहाँ पर क्या चेंजेस हमें दिखाई पड़े हैं, लेकिन एज ऑफ now जो डेटा दिखाई पड़ता है उस हिसाब से एफ I S काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं। कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो रेवेन्यू कंटिन्यूअसली ऊपर जा रहा है, प्रॉफिट कंटिन्यूअसली ऊपर जाता हुआ नजर आता है और जिस स्पीड से रेवेन्यू ऊपर जा रहा है उससे कहीं ज़्यादा स्पीड से प्रॉफिट आपको बढ़ता हुआ नजर आता है। उसका रीज़न ये है कि नेट प्रॉफिट मार्जिन में आपको बहुत बड़ा उछाल देखने को मिला। 21,000 करोड़ की मार्केट कैप है, एक मिड कैप कंपनी। 69-67 का लास्ट रेट प्राइस है जो कि 2% नीचे है। 69 का पीई रेशियो है जो कि मैं कहूँगा बहुत महंगा नहीं है लेकिन बहुत सस्ता भी नहीं है। जनरली ऑनलाइन कंपनीज में आपको हायर साइड पे ही पीई रेशियोज नज़र आते हैं, लेकिन ओवरऑल ये आपको प्रीमियम साइड पे ही वैल्यूएशन थोड़ा सा दिखाई पड़ता है। स्टॉक के चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि स्टॉक में साढ़े नौ हज़ार के लेवल से गिरावट देखने को मिली और फिलहाल ये स्टॉक हमें सात हज़ार के नीचे ट्रेड करता हुआ नजर आता है। सारे मूविंग एवरेजेस के नीचे है, डेली आरएसआई भी काफ़ी वीक चल रही है। वीकली चार्ट के बारे में बात करें तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। 2019 में लिस्टिंग हुई थी, उसके बाद ये अच्छा परफॉर्म कर रहा था और मार्केट क्रैश जब हुआ 2020 में उसके बाद ये स्टॉक हमें रॉकेट होता हुआ नजर आया, दस हज़ार तक जाता हुआ नजर आया। बहुत अच्छे रिटर्न्स इसने शॉर्ट टाइम में बना कर दिए हैं। तो फिलहाल यहाँ पर जो इसका वीकली आरएसआई है 43 के आसपास चल रहा है, तो यहाँ पर फ्रॉथ बिल्कुल नहीं है, इतना तो हम कह सकते हैं। और अपने सपोर्ट के आसपास जनरली स्टॉक्स के लिए वीकली आरएसआई 40-45 एक सपोर्ट बन जाता है, उसी के आसपास चल रहा है। 50 वीक्स के मूविंग एवरेज के नीचे आपको ये क्लोज होता हुआ नजर आया। वीक ऑलरेडी हो चुका है कंप्लीट, इसके नीचे आपको क्लोजिंग दिखाई पड़ती है, तो ये एक वीक संकेत है। अब यहाँ पर मैं कुछ और दिखाना चाहूँगा, ये दस हज़ार के लेवल से पहले भी एक बार सात हज़ार के लेवल पर आ चुका है और फिर से ये दस हज़ार से सात हज़ार के लेवल पर आता हुआ नजर आया, लेकिन डिफरेंस है यहाँ पर ये जो नीचे आया और यहाँ पर ये जो नीचे आया उसमें बहुत बड़ा डिफरेंस है। पहले जब ये दस हज़ार से नीचे आया था ग्रेजुअली आपको नीचे आता हुआ नजर आया, कुछ महीनों में आपको ये गिरावट देखने को मिली थी, लेकिन फिलहाल सिचुएशन अलग है। दस हज़ार से जब ये नीचे आया, दस हज़ार भी नहीं साढ़े नौ हज़ार से जब ये नीचे आया तो दो ही हफ्ते में आपको एक भीषण गिरावट नजर आई है। तो डिफरेंस है, इसका मतलब है कि इंटेंसिटी अभी आपको ज़्यादा देखने को मिली है, सेलिंग प्रेशर अभी आपको ज़्यादा देखने को मिला है। तो चार्ट पर फिलहाल क्या नज़र आता है, चार्ट पर अगर हम सपोर्ट्स सिंपल सपोर्ट्स अगर हम ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पर हमें नज़र आता है कि साढ़े छः हज़ार से करके सात हज़ार के जो पूरा जोन है एक सपोर्ट जोन है। अगर ये लेवल टूटता है तो डायरेक्टली आपको पाँच हज़ार का जोन नज़र आएगा, क्योंकि बीच में कहीं पर भी स्टॉक ने कुछ खास ट्रेड नहीं किया, खास सपोर्ट नहीं लिया, खास कॉन्सोलिडेट नहीं किया है, सीधा डायरेक्ट ऊपर ही गया है। तो नेक्स्ट जो सपोर्ट आपको नज़र आएगा वो पाँच हज़ार से करके साढ़े पाँच हज़ार के जोन में ही नज़र आता है, उससे पहले कोई खास इंपॉर्टेंट सपोर्ट आपको नज़र नहीं आता है। तो ये बात तो चार्ट से हमें क्लियरली पता चलती है। तो इस एनालिसिस से कंपनी में हमें पॉजिटिव्स क्या नज़र आते हैं। सबसे पहला ये है कि एक्सपीरियंस कंपनी है, ये ऑनलाइन बेस्ड कंपनी है लेकिन पुरानी कंपनी है, 20 साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है, अपने सेक्टर में मार्केट लीडर है, एफ I I interested है यहाँ पर। फिलहाल के लिए तो इनका जो शेयर होल्डिंग है हाईएस्ट लेवल पे दिखाई पड़ता है। स्केलेबल बिजनेस है यहाँ पर, ऐसा नहीं है कि आपको मैन्युफैक्चरिंग प्लांट खड़ा करना है बहुत टाइम लग जाएगा, बहुत फाइनेंस चाहिएगा, ऑनलाइन बेस्ड है तो आपको यहाँ पर मार्केटिंग करेंगे, नेटवर्क बढ़ाते जाएंगे तो ईजिली ये सारी चीज़ें होती जा सकती है। स्केलेबल बिजनेस मॉडल नजर आता है और ग्रोइंग सेक्टर है। ये जो पूरा ऑनलाइन बी टू बी या फिर बी टू सी का भी जो पूरा सेगमेंट है अभी शुरुआती स्टेज में, अभी तो ये सेक्टर भी बहुत ज़्यादा ग्रो होगा, तो उसके साथ साथ जो भी कंपनीज यहाँ पर इस सेक्टर में होगी वहाँ पर भी अच्छी ग्रोथ देखने को मिलेगी। तो ये सारी चीज़ें पॉजिटिव है। नेगेटिव्स के बारे में बात करें तो कॉम्पिटिशन आपको बढ़ता हुआ नजर आता है। जस्ट डायल भी यहाँ पर एंटर हो चुका है, अभी जस्ट डायल को रिलायंस ने खरीद लिया है तो यहाँ पर एग्रेसिव भी आपको होता हुआ नजर आ सकता है। जस्ट डायल भी काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव नेचर में जा सकता है, तो कंपटीशन इंडिया मार्ट के लिए बढ़ जाएगा। नेक्स्ट है मार्जिन अनसस्टेनेबल है। मार्जिन में हमने देखा कि इसका फाइव ईयर एवरेज ट्वेल्व परसेंट के आसपास है और इसका जो करंट नेट प्रॉफिट मार्जिन है फोर्टी परसेंट से ज़्यादा है। ये कोविड की वजह से हुआ है, ये सस्टेनेबल नहीं है। एक्सपर्ट्स के एक्सपर्ट्स की माने तो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि आपको मार्जिन्स नीचे आएंगे और 35 की रेंज में आ सकते हैं। तो ये एक रीज़न है कि शेयर में क्यों गिरावट हो रही है। तो ऑफकोर्स ये नेगेटिव है कि अभी के फिलहाल जो मार्जिन चल रहे हैं वो तो सस्टेनेबल नहीं है, मार्जिन तो नीचे आने ही वाले हैं। डीआईआई और प्रमोटर ने अपना स्टेक कम किया है, ये एक नेगेटिव पॉइंट नजर आता है। प्रीमियम वैल्यूएशन है, अगर वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा चीप होता है तो एज अ इन्वेस्टर हमारे लिए वो अच्छी बात हो जाती है कि सस्ता चल रहा है, मार्जिन ऑफ सेफ्टी मिल जाती है। लेकिन यहाँ पर वो मार्जिन ऑफ सेफ्टी हमें नहीं मिलती है क्योंकि स्टॉक का वैल्यूएशन प्रीमियम नजर आता है। मैं ये नहीं कहूँगा बहुत ज़्यादा महंगा है, लेकिन सस्ता बिल्कुल नहीं है, स्लाइटली प्रीमियम साइड पे आपको ये वैल्यूएशन नजर आता है। और टेक्निकल्स बहुत ज़्यादा वीक चल रहे हैं। फिलहाल ये स्टॉक हमने सारे मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड कर रहा है और मैंने आपको चार्ट पर दिखाया कि पहले जो गिरावट हुई थी दस हज़ार से सात हज़ार की और फिलहाल जो हुई है उसमें इंटेंसिटी में बहुत ज़्यादा फर्क है। अभी की जो गिरावट है वो वीकनेस को दर्शाती है। तो ये पॉजिटिव्स और नेगेटिव नजर आते हैं। समरी के बारे में बात करें तो भाई सेक्टर तो हाई ग्रोथ है, कंपनी अच्छी है, ये हाई ग्रोथ को ये अपने फायदे के लिए अपना सकती है और कंपनी में अच्छी ग्रोथ आ सकती है, ये तो फंडामेंटली हमें दिखाई पड़ता है, एक्सपीरियंस मैनेजमेंट भी दिखाई पड़ता है, लेकिन वैल्यूएशन प्रीमियम है, ये हमारे लिए अच्छी बात नहीं है और स्टॉक टेक्निकली वीक चल रहा है, ये भी हमें दिखाई पड़ता है। तो ऐसी सिचुएशन में करना क्या चाहिए, जो इन्वेस्टर हाई रिस्क एपेटाइट रखते हैं वो डिप्स पर एक्यूमुलेट करने के बारे में सोच सकते हैं। मैंने आपको कई बार वीडियो में बताया, यहाँ पर सात हज़ार का लेवल ये सपोर्ट है, वहाँ पर कोई एक्यूमुलेट करना चाहे कर सकते हैं। उसके बाद सीधा पाँच हज़ार का जोन आता है, तो ये दो जोन है जहाँ पर एक्यूमुलेशन किया जा सकता है। लेकिन जो लॉसेस को टॉलरेट नहीं कर सकते हैं, अगर स्टॉक नीचे जाता है तो फिर मेंटल पीस चला जाता है, तो उन्हें स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करना चाहिए और टाइमली यहाँ से एग्जिट कर देना चाहिए। स्टॉप लॉस क्या है? ये जो सात हज़ार का जोन है अभी तक डिसाइसिवली नहीं टूटा है। लास्ट ट्रेडेड प्राइस भले ही six thousand nine hundred sixty seven के आसपास है, लेकिन अगर ये जोन मैंने जो लाइन ड्रॉ की थी वो डिसाइसिवली तोड़ देता है स्टॉक, तो यहाँ पर आपको एग्जिट कर देना चाहिए, क्योंकि मेंटल पीस सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आपको अपने आप से पूछना है कि भाई आप यहाँ पर क्या लॉस को सहन कर पाएंगे। कुछ लोग होते हैं जब स्टॉक ऊपर जाता है तभी ही वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं, जब स्टॉक नीचे आएगा तो स्टॉक को गाली देंगे, ये नहीं चलेगा। कई लोग ने मुझे बताया कि भाई कैम्प्स अभी नीचे जा रहा है, क्या करना चाहिए। हमने एक वीडियो बनाया था कि एक और किसी याद नहीं आ रहा, लेकिन एक स्टॉक के बारे में कि ये स्टॉक अभी और नीचे जा सकता है, तो जो यहाँ पर निकलना चाहें स्टॉप लॉस लगाकर निकल सकते हैं। तो उन्होंने बताया था ऐसे ऐसे वीडियोस आप बनाते रहिए। तो आज मैंने इसीलिए बनाया वीडियो कि बाद में देखिए जब स्टॉक नीचे चला जाएगा उसके बाद आपसे कुछ नहीं होगा, या तो आप होल्ड कर पाएंगे या फिर और ज़्यादा लॉस में निकलना पड़ेगा। आपको बस अपने आप से पूछना है कि आप क्या लॉस को सहन कर सकते हैं, क्या कंपनी पर विश्वास है तो बने रहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आपको विश्वास नहीं है या फिर आपको लॉसेस से डर लगता है तो स्टॉप लॉस लेकर एग्जिट करना मेरे हिसाब से एक बेटर चॉइस हो जाएगा। जब भी स्ट्रेंथ आती है वापस आप एंटर कर सकते हैं। आपका क्या व्यू है, आपकी क्या साइकोलॉजी है, उसी हिसाब से आपको यहाँ पर डिसीजन लेना है। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया है, आपके इन्वेस्टमेंट डिसीजन में आपको हेल्प करेगा। Thank you, stay happy, happy investing.